वेलकम दोस्तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वारी हूँ Secret Temptation Brightening Under Arm Roll-On का रिव्यू तो दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि ये जो रोल-on है मैं तकरीबन तीन महीने से यूज कर रही हूँ उसके बाद ही इसका रिव्यू आपके साथ शेयर करने आई हूँ तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी packaging की packaging दोस्तो इसकी बहुत अच्छी ऐसे cardboard box में ये आता है और इसके अंदर एक mini bottle रहती है और इसके जो handling है जो उसमें कोई दिक्कत नहीं आती क्योंकि packaging इसके बहुत अच्छी box इसका काफी ये जो इसकी strong है तो ना तो product इसके अंदर कोई लीक होता है और ना ही bottle कोई तोटने का कोई दिक्कत है अब इसको खूल के देख लेते हैं खूलने के बाद आपको इसके अंदर से ऐसे एक mini bottle मिलेगी इसके जो quantity है वो है 50 ml और ये claim करता है कि ये है aluminium free and zero personal alcohol इसमें alcohol ना होने की वज़े से फ्रेंशिय स्किन पे बिल्कुल भी हार्ष नहीं है और आपको कोई भी इसके साथ कोई itching या कोई further को dryness या किसे तरह की कोई तकलीफ नहीं इसके साथ महसूस होगी इसके उपर क्योंकि ये इसमें alcohol पिल्कुल नहीं है और ये बात fact है मैंने भी use करती हूं मुझे इसके साथ कोई भी skin पे कोई irritation या कोई itching वगारा की feeling नहीं आती है और ये ये भी claim करता है कि 48 hours तक ये order को रोकता है 48 hours तक antiperspirant actually तो दोस्तों उसके बारे में मैं आपको 24 hours तक तो मैंने use किया है कि आप everyday नहाते हो उसके बाद इसको लगा लो तो आपको 24 hours तक कोई भी order की problem नहीं रहती है 48 hours तक तो use नहीं किया है लेकिन हाँ क्यूंकि गर्मियों के दिन है बार बार नहाना होता है तो जब भी मैं नहाते हैं से लगा लेकिन हाँ 24 hours तक तक तो इसका ये बिल्कुल guaranteed है कि कोई order की smell मुझे तो ऐसी नहीं होई है तो इसलिए ये इसकी order controlling जो इसकी है इसकी power जो अच्छी है next इसकी बात कर लेते हैं brightening के तो brightening के बारे में ये claim करता है कि brightening underarm roll on है तो दोस्तो definitely ये help करता होगा जिसके underarms darken होंगे लेकिन मुझे ऐसे issue नहीं है तो इसलिए मैं ये नहीं कह सकती कि इसने मुझे आगे मेरी underarms को bright किया है लेकिन हाँ ये alcohol free है तो उस वज़े से मुझे ऐसा नहीं हुआ कि मेरी underarms dark हो गई है क्योंकि alcohol की वज़े से skin पे एसे irritation या darkening का issue आता मुझे ऐसा issue नहीं आया है तो मेरी underarms darken नहीं हुए है तो इसलिए मुझे ये helpful लगा है और अब इसकी बात कर लेते हैं friends ये इसकी manufacturing date की तो ये है January 2022 और इसकी expiry date है 12 2023 अच्छा खासा time है इसको use करने के लिए बीच में और ऐसा नहीं है कि क्यों ये नेरिंग expiry है या फिर expired product आ रहा है ऐसा कोई शुनी है और दोस्तों ये easily available है flip card पे भी और Amazon पे भी आप इसको buy कर सकते हैं प्राइस की 185 रुपीज है और अगर आप इसको किसी deal में लेते हैं जैसे कोई offer price में आपको मिल रहा है तो आप उसमें आपको ये और भी सस्ता बढ़ जाएगा लाइक मुझे ये 149 रुपीज में I guess है बड़ी अच्छी खासी price में तो फ्रेंस ये बहुत ही convenient है इसको buy करना भी और अगर आप देखें तो ये बहुत छोटी सी bottle है जिसकी वज़े से easy to carry भी है अगर आप कहीं travel कर रहे हो या कहीं पे जाके 3-4 दिन रहने वाले हो तो दोस्तों ये आपको बहुत easy रहेगा इस तो ऐसा नहीं कि ये आपका 15-20 दिन में खतम हो जाएगा depending upon your usage अगर आप इसको बहुत सादा यूज कर रहे हैं तिन में तीन चार बार लगा रहे हैं तो definitely दोस्तों ये चल्दी खतम होगा लेकिन हाँ अगर आप इसको 24 आवर्स में ही यूज कर रहे हैं तो ये आराम से महीना चल जाता है तो ऐसा कोई issue नहीं के बार पर खरेदना बढ़ रहा है और friends इसके इस roll on के और भी variants हैं जिनकी fragrances मैंने भी try नहीं की हैं क्योंकि मैंने सबसे पहले यही खरीदा था तो मुझे इसकी fragrance इतनी अच्छी लगी कि मैं दूसरा कोई try करी नहीं पाई तो मुझ दोस्तो यह था मेरा आज का secret temptation under a roll on का review अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको like कीचे और चैनल को subscribe कीचे मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक bye bye